फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम angle grinder में इसका जो हेड का bearing होता है इसमें प्ले हो जाती है तो इसको कैसे सही कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना कुछ भी नहीं है, वीडियो पूरा देखना है, ध्यान से देखना है। हमारे पास डिवाल्ट का ये angle grinder है, इसमें जो हेड का bearing है उसको चेंज करके बताएंगे और भी जो कमी होगी वो आपको खोलकर बताएंगे और किस तरीके से सही कर सकते हैं वो भी बताएंगे। तो करना कुछ भी नहीं है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो तुरंत आप तक पहुंच पाए, आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल समय। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो। तो दोस्तों आपके पास angle grinder जो भी है उसमें अगर आपके हेड में बहुत ज़्यादा प्ले हो जाती है तो उसको इस तरीके से सही करें। पहले इसका पत्ता हम खोलेंगे और यहाँ पर आप देखें इसमें कितनी प्ले है, आप ये देखें बहुत ज़्यादा हिल रहा है, जिसकी वजह से कई बार ये अजीब सी आवाज़ करता है और कई बार तो ये फ्री भी हो जाता है। तो इसके लिए आपको इसका हेड खोलना होगा। हेड में आगे इसमें चार पेच होते हैं, ये खोल लें। इसको खोलने के बाद इजीली ये खुल जाएगा और खुलने के बाद आप यहाँ पर देखें आपको दिख जाएगा। जैसे ही आप इसको खोलेंगे तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। हमने यहाँ पर इसको खोल लिया है और खोलने के बाद हम देख रहे हैं तो यहाँ पर अगले जो bearing है हेड का उसमें बहुत ज़्यादा प्ले है। ये देखें आप, यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ और हम इसको चला रहे हैं तो ये बिल्कुल सही चल रहा है। आगे से हमने इसको चला के देख लिया है और इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है। तो इसको निकालने के लिए आपको इस तरह का कोई आ, मतलब पाइप हो या फिर इस तरह का लोहे का कोई सिस्टम होना चाहिए। उसमें ज़ोर से चोट मारेंगे आप इस शाफ्ट पे, दो चोट में ही ये बाहर आ जाएगा। यहाँ पर आप देखें, ये देखें आप, यहाँ पर दो चोट मारेंगे बस, एक और दो, दो में ये बाहर आ गया और इस तरीके से ये निकल जाएगा। इसकी शाफ्ट निकल चुकी है। और यहाँ पर आप देखें इसमें इस तरह की कुछ प्लेट होती है, ये देखें आप, और इसके bearing को आप निकालेंगे इजीली। इसके लिए भी आप कोई पाइप इस तरह का रखेंगे और ऊपर से इसमें हल्की सी चोट मारे तो आसानी से bearing निकल जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ देखें ये bearing निकल गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं bearing निकल चुका है। bearing का नंबर मैं आपको बता देता हूँ, बासठ सौ इसका नंबर है bearing का, छः दो डबल जीरो यानी कि बासठ सौ नंबर है। और ये रिंग आपको इसके आगे लगानी है ताकि इससे bearing में डस्ट वगैरह ना जाए, तो ये ज़रूर लगानी है आपको। और पूरा आपको इसको साफ़ करना है। और यहाँ पर आप हमने एक नया bearing लिया है, उसी सेम अगर आपके हेड में हो सकता है अलग bearing हो, लेकिन यहाँ पर हमारे पास ये बासठ सौ bearing है तो इसको हम इस तरीके से ठोक देंगे। और डबल जेड में लगाएं, रबड़ जेड वाला अच्छा आता है bearing, उसमें क्या है डस्ट वगैरह जाने के चांस नहीं होते हैं। इस तरीके से इसकी शाफ्ट बदल दें, लेकिन ये शाफ्ट भी हमें इसमें लूज नज़र आ रही है, ये देखें बहुत लूज है, यानी कि यहाँ से ये कटी हुई है। तो हम इसमें शाफ्ट को भी चेंज करने वाले हैं। ये हमने नई शाफ्ट ली है, हम इस नई शाफ्ट को इसमें ठोकेंगे। तो इसको ठोकने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से हम ठोकेंगे। और ये कटोरी जो इसकी साफ़ करके आपको लगानी है, और जो गरारी है इसका भी ग्रीस साफ आपको कर देना है इस तरीके से। और यहाँ पर इस तरह का कोई पाइप ले लें या फिर कोई ऐसा ड्रिल का चक हो तो वो ले लें, इसके अंदर इसको डालें और ऊपर से लोहे का हैवी पाइप हो या फिर इस तरह का कोई बुश हो तो उसको यहाँ पर रख के और ज़ोर से चोट मारेंगे तो ये सेट हो जाएगा। ये देखें, ये ज़ोर से चोट मारेंगे सेट हो जाएगा, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आएगी। ये देखें यहाँ पर ये सेट हो चुका है। एक चोट और मारेंगे तो यहाँ देखें ये बिल्कुल ओके है, इतनी प्ले इसमें अब नहीं है। तो अब ये ओके हो चुका है। तो इसमें हम क्या करेंगे, ग्रीस डाल देंगे, हाँ हेड में भी और इसमें भी साफ़ ग्रीस हम डाल देंगे। तो ये देखें हम इसमें साफ़ ग्रीस डाल देंगे और उसके बाद इसको सेट कर देंगे और फिर आपको चला कर बताएंगे। दोस्तों इसकी कीमत की हम बात करें bearing की, तो लगभग 50 से 60 रुपये का bearing आपको ये वाला मिल जाता है और लगभग इतने का ही आपको इसका जो शाफ्ट है वो मिल जाता है। तो लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास में आपका अच्छे से ये repair हो जाता है, कोई भी दिक्कत आपको इसमें नहीं आएगी। आप यहाँ देख सकते हैं हमने ओके कर दिया है और आपको चलाकर भी मैं दिखा देता हूँ। ये देखें कोई भी आवाज़ इसमें नहीं है। इस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपने देखा मैंने आपको इस angle grinder में इसके जो मतलब bearing और इसकी जो शाफ्ट है जिसमें ये चकनट कसी हुई है इसको चेंज करके बताया। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। इसके अलावा कोई भी आपका सवाल हो तो आप हमें कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई देंगे और इसी तरह की अच्छी अच्छी नॉलेज वाली वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।